नमस्कार दोस्तों, आज हम देखेंगे not for profit organizations के एडजस्टमेंट के बारे में। बहुत ही आसान तरीके से आपको बता रहे हम एडजस्टमेंट्स, जिससे कि कोई भी क्वेश्चन आप जो एनकाउंटर करोगे वो आप इजीली क्रैक कर पाओगे, सॉल्व कर पाओगे। दोस्तों, आपको अक्सर एडजस्टमेंट पूछी जाती है इनकम और एक्सपेंसेस आउटस्टैंडिंग और एडवांस के बारे में, यानी इनकम आउटस्टैंडिंग है और इनकम एडवांस में मिला है अपने को। जैसे कि मैंने बताया था, हम स्पोर्ट क्लब है, ये अज्यूम करना है आपको सॉल्व करते समय क्वेश्चन, या एक्सपेंसेस हमारे स्पोर्ट क्लब के आउटस्टैंडिंग है या फिर एक्सपेंसेस हमें एडवांस में मिले हैं। तो चलो अपन देखते हैं इस एडजस्टमेंट्स को। दोस्तों, अभी आप समझ लेंगे कि आपको या तो इनकम या एक्सपेंसेस के बारे में आउटस्टैंडिंग या फिर एडवांस की एडजस्टमेंट पूछी जाएँगी। तो चलो सबसे पहले अपन ट्रीट करते हैं इनकम को, एनी इनकम। तो जनरली सब्सक्रिप्शन के बारे में एडजस्टमेंट ये पूछी जाती है। जैसे कि मैंने कल आपको बताया था, कोई भी not for profit organisation के लिए सब्सक्रिप्शन एक रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम रहता है। सब्सक्रिप्शन के थ्रू ही वो अपने डे टू डे एक्टिविटीज चलाते हैं, एक्सपेंसेस करते हैं उस इनकम में से। तो दोस्तों दो चीजें हो सकती है किसी भी इनकम के बारे में, दो चीजें हो सकती है। पहले, या तो हमें पैसा कम मिला है, यानी हमें किसी के पास से सब्सक्रिप्शन का पैसा लेना था तो उसने बोला कि इस साल नहीं दे रहे हम, आपको अगले साल देंगे। यानी इस साल अपने को उस बंदों के पास से, उस मेंबर के पास से पैसा कम मिला होगा, लेने का है तो लेने का है तो इसे आउटस्टैंडिंग बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको? आउटस्टैंडिंग बोलेंगे अपन। क्लियर? Very nice. तो यहाँ पे इनकम अनरिसीव्ड ना बोलते हुए ये not for profit के चैप्टर में हम इसे आउटस्टैंडिंग बोलेंगे, आउटस्टैंडिंग इनकम, यानी इनकम लेना बनता है। मान के चलो नेक्स्ट ईयर में अपने को नेक्स्ट ईयर में भी लोगों से पैसा लेना बनता है, यानी लास्ट ईयर तो लोगों से पैसा लेने का था, आउटस्टैंडिंग था, नेक्स्ट ईयर में भी अपने को लोगों से पैसा लेना दिख रहा है। इसका मतलब है या तो हमें पैसा कम मिला है तो ये कम पिछले साल का भी हो सकता है कम मिला हुआ, और करंट ईयर का भी कम अपने को मिल सकता है पैसा। या दूसरी कंडीशन ऐसी है, अपने को पैसा ज्यादा का दिया है, यानी इस ईयर में अपने पास एक बंदा आ गया, वो बोले अगले चार साल का लेके रख लो आप।
Subscription का पैसा यानी एडवांस मिला अपने को, या नेक्स्ट ईयर में कोई और एक बंदा आएगा वो बोलेगा और अगले दो तीन साल का ले लो, यानी एडवांस में अपने को Subscription का पैसा मिल सकता है। यानी दो ही पॉसिबिलिटीज है, एक तो आउटस्टैंडिंग Income रहेगा यानी रिसीवेबल है अपने लिए Income, या फिर एडवांस में रिसीव्ड हुआ Income. तो दोस्तों अभी आप देखो मैंने यहाँ पे तीन ईयर लिखे हैं, 2020 is last year, 2021 is current year and 2022 is next year. तो हमें ये जो करंट ईयर है इसी के बारे में सोचने का है। ये जो करंट ईयर है इसी का Income हमें फाइंड करने का है। करंट ईयर का Income कितना है यही फाइंड करने का है, यही अपन प्लस करेंगे। प्रीवियस ईयर का जो भी Income रहेगा वो हम माइनस कर देंगे, नेक्स्ट ईयर का Income जो रहेगा वो हम निकाल के बाहर कर देंगे, क्योंकि हमें सिर्फ करंट ईयर का Income चाहिए। दोस्तों आपको क्वेश्चन में आउटस्टैंडिंग या एडवांस साल के शुरू का और साल के एंड का दिया रहेगा, यानी साल के शुरू का यानी स्टार्ट का दिया रहेगा आपको आउटस्टैंडिंग या एडवांस, या फिर एंड का दिया रहेगा आपको आउटस्टैंडिंग या फिर एडवांस। यानी आउटस्टैंडिंग आपको दिया रहेगा साल के स्टार्ट का, आउटस्टैंडिंग दिया रहेगा आपको साल के एंड का। यानी ऐसा वर्ड यूज करेंगे outstanding for last year, outstanding for current year, या फिर ऐसा शब्द प्रयोग वो कर सकते हैं कि advance for last year, advance for current year. Simple सी बात है, outstanding for last year, outstanding for current year, या फिर advance for last year and advance for current year. तो अभी आप मुझे बताओ, आउटस्टैंडिंग जो है, आउटस्टैंडिंग ये हमेशा पीछे की ओर जाएगा, यानी अपने को 2020 में लोगों से कुछ पैसा लेने का था, तो भाइयों और बहनों ये जो पैसा 2020 के एंड में लोगों से लेने का था वो तो 2020 का ही था ना, उसका 2021 से कुछ मतलब नहीं है। और 2021 यानी करंट ईयर के एंड में अपने को जो आउटस्टैंडिंग लेने का है वो तो करंट ईयर का लेने का है, तो उसका भी एरो कहाँ जाएगा, पीछे की ओर। इसका मतलब है ये जो आउटस्टैंडिंग फॉर लास्ट ईयर है इसको हम माइनस करेंगे और आउटस्टैंडिंग फॉर करंट ईयर जो है उसे हम प्लस कर देंगे। देखो यहाँ पे मैंने एक टेबल बना के रखा है Subscription का, तो इसके हमेशा दो इफेक्ट रहेंगे। पहला इफेक्ट रहेगा आपका Income and Expenditure अकाउंट में और दूसरा इफेक्ट रहेगा आपका balance sheet में। तो amount given in receipts debit side of receipt and payment account, तो Subscription generally receipt and payment के आपको कहाँ देके रखेंगे, डेबिट में देके रखेंगे। तो उसकी एक एंट्री कर देंगे हम बाय Subscription, अपन Income and Expenditure अकाउंट के दिखा देंगे क्रेडिट में, ये दिखा दिया क्रेडिट में, और balance sheet में उसकी एंट्री होंगी नहीं।
अभी आउटस्टैंडिंग जो आपका लास्ट ईयर का था, लास्ट ईयर का जो आउटस्टैंडिंग है वो मैंने यहाँ पे लिख दिया। एक तो outstanding at the end of current year रहेगा, outstanding at the end of last year रहेगा, advance at the end of current year रहेगा, advance at the end of last year रहेगा। यानी अपने पास ये चार एडजस्टमेंट रहेंगे करने के लिए, और ये चारों एडजस्टमेंट के दो इफेक्ट रहेंगे। First effect income and expenditure account में जाएगा, सेकंड इफेक्ट आपका balance sheet में जाएगा। तो आप देखो आउटस्टैंडिंग जो है करंट ईयर का प्लस होगा, outstanding at the end of current year ये प्लस हो रहा आपका, outstanding at the end of last year जो है वो क्या कर देंगे अपन, माइनस कर देंगे Income and Expenditure अकाउंट में। अभी आप मुझे बताओ, कोई भी Income आउटस्टैंडिंग अगर रहता है, कोई भी Income अगर दोस्तों आउटस्टैंडिंग अगर कोई Income रहता है तो आप मुझे बताओ वो अपने लिए क्या हो गई, असेट हो गई। तो ये आउटस्टैंडिंग Income भी अपने लिए असेट है करंट ईयर का, और outstanding income of last year भी अपने लिए असेट है, लेकिन इसकी पोस्टिंग अलग-अलग जगह जाएँगी। ये जाएगा आपका Closing Balance Sheet के असेट्स में और ये जाएगा आपका Opening Balance Sheet के असेट्स में। यानी ये ओपनिंग और Closing Balance Sheet यानी क्या, ये लास्ट ईयर की balance sheet में जाएगा, ये करंट ईयर की balance sheet में जाएगा दोस्तों आपका। वेरी इजी। यानी इस साल अपने को लोगों से जो Subscription का पैसा लेना बनता है वो अपनी असेट है, लेना बनता है इसलिए असेट है, इसलिए outstanding at the end of current year अपन ने प्लस कर दिया Income and Expenditure के क्रेडिट में जाके, और Subscription में प्लस कर दिया और Closing Balance Sheet यानी करंट ईयर के balance sheet के असेट में दिखा दिया। Outstanding at the end of last year minus कर देंगे अपन Subscription में जाके, Income and Expenditure के क्रेडिट में जाके, और Opening Balance Sheet में असेट में दिखा देंगे लास्ट ईयर में। अभी आप मुझे बताओ, एडवांस मतलब हमें नेक्स्ट ईयर का लोगों ने दिया, तो आप लोग मुझे बताओ एडवांस हमेशा आगे की ओर भागेगा, तो इसका एरो सामने आएगा। तो लास्ट ईयर का जो एडवांस है वो लास्ट ईयर तो मिला है अपने को, लेकिन वो नेक्स्ट ईयर के लिए मिला है। नेक्स्ट ईयर बोले तो अपना करंट जो ईयर है उसके लिए मिला है, तो ये प्लस कर देंगे हम। और इस साल करंट ईयर के एंड में अपने को जो एडवांस मिला है वो नेक्स्ट ईयर के मिला है, यानी अगले साल के लिए मिला है, तो ये कर देंगे अपन माइनस। तो advance at the end of current year कर देंगे हम माइनस, और advance at the end of last year हम कर देंगे प्लस। तो क्या पहला इफेक्ट। दूसरा इफेक्ट दोस्तों इसका अपने को दिखाने का है। तो आप लोग मुझे बताओ, Income अगर अपने को एडवांस में मिला दोस्तों, सो एडवांस Income हमारे लिए रहेंगी लायबिलिटी।
तो एक तो आप समझ लो advance at the end of current year भी लायबिलिटी है, advance at the end of last year भी लायबिलिटी होंगी। तो लास्ट ईयर का जो एडवांस है वो Opening Balance Sheet के लायबिलिटी में दिखा देंगे अपन, और करंट ईयर में जो एडवांस इनकम मिला है वो Closing Balance Sheet के हम दिखा देंगे लायबिलिटी में, यानी करंट ईयर के balance sheet के लायबिलिटी में और ये लास्ट ईयर के balance sheet के लायबिलिटी में दिखा देंगे अपन। क्लियर? तो आपको हमेशा याद रखना है कि अगर कोई भी आइटम 2019 या 21 का होगा तो उससे हमें माइनस करना है, वो 2019 के balance sheet में दिखेगा आपका और 2020 के balance sheet में दिखेगा, उधर जाके प्लस होगा उस रिस्पेक्टिव ईयर के इनकम में, लेकिन हमारा करंट ईयर में वो आएगा नहीं। सिर्फ वही आइटम प्लस होंगे जो कि 2020 से बिलोंग करते हैं, 2000 वही आइटम प्लस होंगे जो कि 2021 से बिलोंग करते हैं। क्लियर? 2021 से बिलोंग करते हैं। एडवांस फ्यूचर का रहेगा और आउटस्टैंडिंग हमेशा पीछे का यानी पास्ट का रहेगा, इतना आपको याद रखने का है। वेरी नाइस। तो ये हो गया आपका इनकम के बारे में। ये किसके बारे में हो गया दोस्तों आपका पूरा का पूरा इनकम के बारे में। अभी हम देखेंगे आपका एक्सपेंसेस के बारे में। तो सेम टेबल मैंने बनाया है एक्सपेंसेस के लिए भी, particular income and expenditure balance sheet. तो फर्स्ट इफेक्ट आएगा आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर में, सेकंड इफेक्ट आएगा आपका balance sheet में। Amount given in payments credit side of receipt and payment account. कोई भी सैलरी पेड है समझो, तो सैलरी पेड है रिसिप्ट एंड पेमेंट के पेमेंट साइड में यानी क्रेडिट में देखेंगे, तो इसकी पोस्टिंग हम कहाँ करेंगे, इनकम एंड एक्सपेंडिचर के डेबिट में कर देंगे, लेकिन इसका balance sheet में कोई इफेक्ट आएगा नहीं। यहाँ पे भी चार कंडीशंस रहेंगी आपकी, यहाँ पे भी चार कंडीशंस रहेंगी, एक दो तीन चार। एक तो आउटस्टैंडिंग रहेगा अपना एक्सपेंसेस यानी अपने को देना बनता है, या फिर आउटस्टैंडिंग रहेगा at the end of last year and last year के एंड में देना बनता था, या फिर एडवांस में अपन ने दे दिया है at the end of current year, या फिर एडवांस में दे दिया अपन ने at the end of last year. दोस्तों apart from these four, opening stock at the end of last year और closing stock at the end of current year आपको देके रखा हुआ रहता है, तो इसका भी ट्रीटमेंट अपन देखेंगे। फिर से 2020, 2021, 2022 ऐसे तीन ईयर लिए मैंने। लास्ट ईयर है 2021, करंट ईयर है 2022, नेक्स्ट ईयर है। हमें फाइंड आउट करने का है एक्सपेंसेस फॉर करंट ईयर। तो यहाँ पे भी आपको स्टार्ट में आउटस्टैंडिंग दिया रहेगा और एंड में आउटस्टैंडिंग दिया रहेगा, यानी आउटस्टैंडिंग एट द स्टार्ट या फिर for last year, outstanding for current year दिया रहेगा, एडवांस दिया रहेगा आपको at the for last year, advance दिया रहेगा आपको for at the end of current year.
और यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक भी देख के रखते हैं आपको consumables का। कंज्यूमेबल एक प्रकार से अपने लिए एक्सपेंसेस है। स्टेशनरी का जनरली इसके ऊपर एडजस्टमेंट आता है कि opening stock of stationery and closing stock of stationery. तो अपन देखते हैं इसको अभी कैसे करने का। एरो सेम रहेंगे, आउटस्टैंडिंग एरोस पीछे जाएंगे, एडवांस के एरो सामने जाएंगे, ओपनिंग के एरो सामने, क्लोजिंग के एरो, ओपनिंग का एरो जो है वो सामने जाएगा, क्लोजिंग का एरो भी जाएगा आपका सामने। तो सिंपल सी बात है, आउटस्टैंडिंग सेम ट्रीटमेंट करेंगे, लास्ट ईयर का माइनस करेंगे, आउटस्टैंडिंग जो करंट ईयर के एंड का है उसे कर देंगे हम प्लस। एडवांस जो है आप जो लास्ट ईयर का है उसे प्लस कर देंगे और advance expenses paid at the end of current year कर देंगे माइनस। ओपनिंग स्टॉक जो है प्लस होगा, क्लोजिंग स्टॉक जो है वो माइनस होगा। लॉजिक क्या है दोस्तों, आप लॉजिकली बताओ, हमने एक्सपेंसेस लास्ट ईयर के एंड में, लास्ट ईयर के एंड में हम एक्सपेंसेस देना बनते थे, आउटस्टैंडिंग थे, तो ऑब्वियसली वो लास्ट ईयर के होंगे, करंट ईयर के तो होंगे नहीं वो, इसलिए उसको अपन ने करंट ईयर में क्या कर दिया, माइनस कर दिया। और इस ईयर के एंड में जो एक्सपेंस अपने को देने के वो तो करंट ईयर के देने के, इसलिए अपन ने क्या कर दिया, उसको प्लस कर दिया। So outstanding at the end of current year कर देंगे हम प्लस, क्या कर देंगे दोस्तों इसे हम प्लस, और outstanding at the end of last year हम कर देंगे माइनस। अभी आप लोग मुझे बताओ, आउटस्टैंडिंग जो भी रहेगा, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस जो भी रहेगा वो तो हमारे लिए लायबिलिटी है, तो भले वो लास्ट ईयर का आउटस्टैंडिंग रहेगा वो भी लायबिलिटी है, करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग रहेगा वो भी हमारे लिए क्या है, लायबिलिटी। करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग आपका Closing Balance Sheet के लायबिलिटी साइड में आएगा और लास्ट ईयर का आउटस्टैंडिंग आपका Opening Balance Sheet के लायबिलिटी साइड में जाएगा दोस्तों। यानी ये करंट ईयर की balance sheet में लायबिलिटी में जाएगा, ये आपका लास्ट ईयर की balance sheet में लायबिलिटी साइड में चला जाएगा। अभी आप मुझे बताओ, एडवांस में अगर एक्सपेंसेस अपने दिए हैं तो लास्ट ईयर के balance sheet में जो एडवांस में एक्सपेंसेस दिए थे वो तो नेक्स्ट ईयर के लिए दिया होगा अपन ने, तो इसलिए करंट ईयर में वो क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। Advance at the end of last year जो है वो क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। और इस साल के एंड में जो एडवांस अपन ने दिया है खर्चा, एडवांस खर्चा दिया है मतलब प्रीपेड हो गया ना दोस्तों, प्रीपेड एक्सपेंसेस, प्रीपेड एक्सपेंसेस क्या करते हैं अपन, माइनस करते हैं। तो प्रीपेड एक्सपेंसेस अपन क्या कर देंगे, प्रीपेड एक्सपेंसेस अपन क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। अच्छा आप लोग मुझे बताओ, प्रीपेड एक्सपेंसेस का ही दूसरा नाम क्या है? तो प्रीपेड एक्सपेंसेस को ही बोलते हैं दोस्तों अनएक्सपायर्ड एक्सपेंसेस।
इसी को बोलते हैं हम एडवांस एक्सपेंसेस। सो जो भी एक्सपेंसेस हम एडवांस में या प्रीपेड में पेड करेंगे वो हमारे लिए असेट्स है। तो advance at the end of current year भी असेट्स है, advance at the end of last year भी असेट होगा, लेकिन वो जो लास्ट ईयर का है वो लास्ट ईयर के balance sheet का होगा, यानी Opening Balance Sheet के असेट में जाएगा, और करंट ईयर का जो एडवांस है ये Closing Balance Sheet के असेट में चला जाएगा, यानी करंट ईयर के balance sheet के असेट्स में और ये लास्ट ईयर के balance sheet में असेट में चला जाएगा। अभी ओपनिंग स्टॉक जो है दोस्तों उसकी ट्रीटमेंट देखते। ओपनिंग स्टॉक आपका Income एंड अच्छा, ये सारे जो आउटस्टैंडिंग के और एडवांस के एडजस्टमेंट हो रहे ये Income एंड Expenditure अकाउंट के डेबिट साइड में हो रहे। Income के कहाँ पे हुए थे ये सब क्रेडिट साइड में हुए थे, ये सब कहाँ पे होंगे डेबिट साइड में होंगे दोस्तों। Opening stock at the end of last year plus करेंगे और ये Opening Balance Sheet में दिखेगा आपका असेट्स में, और क्लोजिंग स्टॉक जो है करंट ईयर का माइनस कर देंगे, ये आपका Closing Balance Sheet के कहाँ दिखेगा दोस्तों असेट्स में। इतना सिंपल है दोस्तों, ये इतना सिंपल है, वेरी इजी। अभी थर्ड एडजस्टमेंट देखेंगे अपन, डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन का फर्स्ट इफेक्ट हम देंगे Closing Balance Sheet में जाकर रिस्पेक्टिव फिक्स असेट में से माइनस करने का। ये गए हम Closing Balance Sheet में, रिस्पेक्टिव असेट में से हमने डेप्रिसिएशन जितना है उसका उतना माइनस किया, और सेकंड इफेक्ट जितना माइनस किया है डेप्रिसिएशन का अमाउंट उतना Income एंड Expenditure अकाउंट के हम दिखा देंगे डेबिट में, डेप्रिसिएशन ऑन असेट्स। डेप्रिसिएशन के एडजस्टमेंट फिर से देखो, असेट्स में जाने का Closing Balance Sheet के रिस्पेक्टिव असेट में से माइनस करने का, और जितना माइनस किया डेप्रिसिएशन का अमाउंट उतना Income एंड Expenditure अकाउंट के डेबिट में दिखा देने का। फोर्थ एडजस्टमेंट, ये एडजस्टमेंट वैसे तो फोर फिफ्थ सिक्स सेवन देखने की जरूरत नहीं, क्योंकि मैंने आपको कोई भी Income को ट्रीट कैसे करना है वो सिखा दिया, आउटस्टैंडिंग और एडवांस, कोई भी एक्सपेंसेस को आउटस्टैंडिंग और एडवांस कैसे ट्रीट करना वो सिखा दिया, लेकिन देख लेते हैं अपन। Outstanding expenses for example outstanding salary और wages, first effect Income and Expenditure अकाउंट के डेबिट साइड में जाने का, गए रिस्पेक्टिव एक्सपेंसेस में ऐड करने का, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस ऐड कर दिया, और जितना ऐड किया है उतना लायबिलिटी साइड में दिखा देने का, क्योंकि आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस अपने लिए क्या है, liability. Prepaid expenses, first effect Income and Expenditure अकाउंट के डेबिट साइड जाने का, Income एंड Expenditure अकाउंट के कौन सी साइड जाएंगे अपन, डेबिट साइड में जाएंगे, ये डेबिट साइड है, इधर ये आपकी रहेंगी क्रेडिट साइड। डेबिट साइड में जाएंगे अपन, रिस्पेक्टिव एक्सपेंसेस में से माइनस करने का, ये माइनस कर दिया और जितना माइनस किया उतना हम दिखा देंगे असेट साइड में, because prepaid expenses is our assets. Income received in advance या फिर प्री रिसीव्ड इनकम, अपने को कुछ सब्सक्रिप्शन या कुछ इनकम एडवांस में मिला है तो क्या करेंगे, Income and Expenditure अकाउंट के क्रेडिट साइड जाएँगे, गए क्रेडिट साइड में, रिस्पेक्टिव इनकम में से माइनस कर देंगे जितना एडवांस मिला है उतना, और जो एडवांस में मिला है अपने को इनकम दोस्तों उसका सेकंड इफेक्ट अपन लायबिलिटी साइड में दिखा देंगे, क्योंकि प्री रिसीव्ड इनकम हमारे लिए लायबिलिटी है, तो balance sheet में लायबिलिटी साइड में जाके प्री रिसीव्ड इनकम दिखाने का। इनकम रिसीवेबल या फिर अनरिसीव्ड इनकम या फिर आउटस्टैंडिंग इनकम, जैसे सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग था करंट ईयर का, वो वाली केस है ये। First effect, income and expenditure account के क्रेडिट साइड में जाके रिस्पेक्टिव एक्सपेंसेस नहीं, रिस्पेक्टिव इनकम में, रिस्पेक्टिव इनकम में क्या करेंगे, ऐड कर देंगे अनरिसीव्ड पोर्शन, और जितना अनरिसीव्ड है उतना अपने को रिसीवेबल है, लेना बनता है, इसलिए वो असेट है, इसलिए सेकंड इफेक्ट दिखा देंगे अपन। असेट में जाएँगे Closing Balance Sheet के और वहाँ पे अनरिसीव्ड इनकम या फिर इनकम रिसीवेबल अपन यहाँ पे दिखा देंगे। Last but not least adjustment, capitalization of entrance fees या donation. First effect, income and expenditure के क्रेडिट साइड में जाने का, एंट्रेंस फीस में से माइनस करने का, माइनस कर दिया, जितना कैपिटलाइज करने को बोला फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट उतना पोर्शन कैपिटलाइज जो करने को बोला है उतना माइनस करेंगे, और जितना अमाउंट अपन ने माइनस किया है दोस्तों उतना अपन क्या कर देंगे, लायबिलिटी साइड में जाके Closing Balance Sheet के लायबिलिटी साइड में जाके कैपिटल फंड में ऐड कर देंगे। होप दैट कि ये एडजस्टमेंट के सारे आप लोग पूरे क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। Thank you very much my dear friends.